paytm payments bank पर 31 जनवरी को RBI ने बैन लगा दिया था। फास्टैग वॉलेट और इसके बैंक अकाउंट में पैसा जमा करने पर भी रोक लगाई है। RBI ने बताया है कि पेटीएम की बैंकिंग सर्विस 29 फरवरी के बाद से काम नहीं करेगी। RBI ने नियमों के उल्लंघन के कारण इस बैंक पर प्रतिबंध लगाया, लेकिन क्या आपको पता है कि paytm payments bank RBI के रडार पर कैसे आया? paytm payments bank पर प्रतिबंध का प्रमुख कारण में से एक बिना सही पहचान के बनाए गए करोड़ों अकाउंट थे। इन अकाउंट के तहत केवाईसी की प्रक्रिया पूरी नहीं की गई थी। इतना ही नहीं, इसने बिना पहचान के करोड़ों रुपए का लेन देन भी किया था, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग की भी आशंका पैदा हुई। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक RBI के प्रतिबंध लगाने का एक सबसे बड़ा कारण ये रहा कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक के तहत एक पैन पर एक हजार से अधिक यूजर्स के अकाउंट जुड़े हुए थे। इसके अलावा RBI और ऑडिटर्स दोनों द्वारा जांच में पाया गया कि पेटीएम बैंक नियमों का पालन नहीं कर रहा है। राजस्व सचिव संजय मल्होत्रा ने शनिवार को कहा कि अगर फंड की हेराफेरी का कोई भी सबूत पाया जाता है तो ईडी पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर जांच करेगा। इस बीच पेटीएम ने स्पष्ट करते हुए कहा कि कंपनी और वन सत्तावन कम्युनिकेशन के CEO Vijay Shekhar Sharma money laundering के लिए ईडी की जांच के दायरे में नहीं है। कंपनी ने कहा कि कुछ व्यापारी पूछताछ का विषय कर रहे हैं, बैंक ऐसे मामलों में पूरा सहयोग कर रहा है। भारत के stock exchange, Bombay stock exchange और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने डिजिटल भुगतान फर्म पेटीएम के शेयरों के लिए दैनिक ट्रेडिंग सीमा को घटाकर 10 कर दिया है। ये फैसला तब आया जब कंपनी का शेयर पिछले दो दिनों में 40 फीसदी गिर चुका था। गौरतलब है कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक के पास करीब 35 करोड़ ई वॉलेट है। इसमें से लगभग 31 करोड़ एक्टिव नहीं है, जबकि केवल लगभग 4 करोड़ ही बिना किसी अमाउंट या बहुत कम अमाउंट के साथ चल रहे हैं, यानी बड़ी संख्या में इनएक्टिव अकाउंट है। वहीं लाखों अकाउंट में केवाईसी अपडेट नहीं हुई है। RBI के निर्देश के बाद वन सत्तावन कम्युनिकेशन लिमिटेड, जो पेटीएम ब्रांड का मालिक है, के शेयरों में पिछले दो दिनों में 40 फीसदी की गिरावट आई है, यानी कि लाखों रुपए, ये कहो कि अरब डॉलर का नुकसान भुगतान हुआ है।